हो तो आपकी जो आगे की डिज़ाइन होती है वो सारी पीछे चली जाती है। हे गाइस, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं दीक्षा और वेलकम है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो गाइस, आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है bridal mehndi tips पे। तो अगर आप पहली बार किसी ब्राइड पे मेहंदी लगाने के लिए जा रहे हो तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अपना माइंड जो है आप अभी से सेट कर लीजिए और आपका होमवर्क जो है होना ज़रूरी है, ठीक है। तो आ, कुछ टिप्स मैं आपको आज दूंगी, तो बिना किसी देरी के चलते हैं वीडियो की तरफ। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं भी अभी कुछ दिनों पहले अपनी एक ब्राइड पे पहली बार मेहंदी लगाने के लिए गई थी, जिसमें मैंने को बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। मुझे कुछ भी ज़्यादा नॉलेज नहीं थी क्योंकि मैं नॉर्मली जो है करवा चौथ पे ही मेहंदी लगाती हूँ लोगों पे, और इससे ज़्यादा कभी मैंने किसी पे मेहंदी नहीं लगाई। तो आ, मुझे ज़्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं था और मेरे पास टाइम भी बहुत कम था। मतलब मेरे को फर्स्ट फेबररी को मैसेज आया था रात को कि आप हम पे मेहंदी लगा सकते हो, कि मेरी जूनियर थी वो। तो मैंने कहा ठीक है। फिर उसके बाद तीन को उसकी मेहंदी थी और मेरे पास बस दो तारीख का टाइम था। उसमें मैंने क्या किया कि हाथ का तो मेरे को आता है कि हाथ पे मैं लगा देती हूँ लोगों के, बट पाँव पे मेरे को अंदाज़ा नहीं था। तो मैंने मम्मी के पाँव पे ऐसे सीख लिया था कि हाँ मुझे ये डिज़ाइन बनानी है और ऐसे मेरे को मेहंदी लगानी है, ठीक है, वो मैंने कर लिया था। बट हाथ का जो होमवर्क है, मतलब हाथ में जो होता है आपका हाथ जो आगे की डिज़ाइन होती है वो पीछे चली जाती है, जिसकी वजह से शायद आप ये वीडियो देख रहे हो, ठीक है। वो चीज़ें मतलब मेरे को दिमाग में तो था कि ऐसा होता है गड़बड़, पर मैंने इतना वो ध्यान नहीं दिया। मैंने कहा हाँ मैं लगा लूँगी, ठीक है। बट जब मैं ब्राइड पे मेहंदी लगाने गई तो उस टाइम पे मेरे को आगे का तो मैंने जब सेट कर लिया था, आगे मेहंदी मैंने जब लगा ली थी, पीछे मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम हो गई उसकी वजह से। और ये वाला पोर्शन जो होता है, इधर साइड वाला पोर्शन होता है, उसमें भी मेरे को बहुत ज़्यादा दिक्कत हुई थी मेहंदी लगाने में। तो उस टाइम पे हुआ भी यूँ था कि उस दिन थी बर्फ़ पड़ रही थी, हमारे यहाँ बर्फ़ पड़ रही थी और मैं वहाँ गांव में गई थी मेहंदी लगाने के लिए। ठंड बहुत ज़्यादा थी तो मैं फ़ोटो भी क्लिक नहीं कर पाई, क्योंकि जब तक मैं उसके पाँव पे मेहंदी लगा रही थी तब तक उसने अपने हाथ की जो मेहंदी थी वो वहाँ पे उन्होंने आग जलाई हुई थी, सेक के उसने अपनी मेहंदी जो थी झाड़ दी थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड थी गाइस। अब सोच सकते हो आप बर्फ़ के टाइम पर और ऊपर से मेहंदी से हाथ कितने ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं। तो उसी चीज़ से मैं बहुत कुछ चीज़ें सीखी। मैंने उस टाइम पर यूट्यूब पर भी सर्च किया था कि मुझे कुछ टिप्स मिल जाए, बट मुझे ऐसा कुछ अच्छे से मतलब टिप्स नहीं मिले थे। थोड़ा बहुत तो हेल्प हुई थी बट इतना कुछ अच्छा मेरे को मिला नहीं था। तो मैं आज आपके लिए ये वीडियो बना रही हूँ, अगर आप पहली बार ब्राइड पे मेहंदी लगाने वाले हो तो। फर्स्ट थिंग जो है गाइस, आपकी जो कोन कोन पे आपके सारी बात जो है डिपेंड करती है। अगर आप ब्राइड पे मेहंदी लगाने वाले हो, किसी पे मेहंदी लगाने वाले हो, तो आपकी कोन जो होती है परफेक्ट होनी चाहिए। अगर आप घर पे बनाते होगे तो आपको अंदाज़ा होगा, अगर आप लोगों पे भी लगाते होगे तो आप तो आपको अंदाज़ा होगा। बट अगर आप शॉप किसी शॉप से जो है रेडीमेड जो आ, कोन लेने वाले हो, उसमें आपको ज़रा कोन ढंग की चूज़ करनी पड़ती है। या अगर आप ब्राइड से ही कोन मंगा रहे हो तो उनको भी अपनी कोन को बता दीजिए कि आप ये वाली कोन लेके आना। कोन को कैसे चूज़ करनी चाहिए मैं प्रीवियस वीडियो में डाल चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चूज आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उसमें जो है आपको कोन परफेक्ट चूज़ करनी है ताकि जो वो फ्लॉलेस निकले और इजीली लगे, ताकि आपकी मेहंदी जल्दी भी लगे और ज़्यादा थिक ना, अगर मेहंदी जो होती है रेडीमेड आती है वो हार्ड होती है, जब आप ब्राइड पे या किसी पे भी लगाते हो तो ईजिली नहीं निकलती है और आपकी जो डिज़ाइन होती है सारी बिगड़ जाती है, ठीक है। फर्स्ट थिंग तो यही होती है। दूसरी थिंग ये होती है कि आपको जो ब्राइड पे है मेहंदी जो लगानी है वो काफ़ी घनी घनी सी लगानी है, मोटी लगानी है ताकि वो दिखे भी, क्योंकि मेरी खुद की आदत ये है कि मैं हमेशा बहुत ज़्यादा बारीक मेहंदी लगाती हूँ और जब वो सूख जाती है तो वो दिखती भी नहीं है, ऐसे सीधे झड़ जाती है तो अच्छी नहीं लगती है। और ब्राइड पे आपको बहुत ज़्यादा घनी जो है मेहंदी लगानी होती है। आप जब रेडीमेड कोन भी ले रहे हो तो उसको आपको थोड़ा सा थोड़ा सा कट कर देना ताकि उससे आप थिक लाइन ड्रॉ कर सको, कहीं पे भी थिक जहाँ पे मोटा काम करना हो उससे कर दीजिए, एक कोन आप साइड में ऐसे रख लीजिए जिससे आपको बारीक काम करना होता है, ठीक है। दो चीज़ तो ये हो गई। तीसरी चीज़ जो होती है, अगर आप ब्राइड पे मेहंदी लगा रहे हो तो आगे की डिज़ाइन पीछे चली जाती है, जिस जो प्रॉब्लम मुझे भी हुई, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और शायद जिसकी वजह से आप ये वीडियो देख रहे हो, तो वो मैं अभी आपको बताती हूँ कि उसको आपको कैसे डील करना है, ठीक है।
तो गाइस सबसे बड़ी और सबसे मेन जो प्रॉब्लम होती है जब आप मेहंदी लगाते हो, यहाँ पे जैसे आपने ये आगे मेहंदी लगाई है, जब आप हाथ को पीछे करते हो तो आपकी जो आगे की डिज़ाइन होती है वो सारी पीछे चली जाती है और जब आप पीछे लगाते हो तब आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, ठीक है। सेम यहाँ पे भी अगर आप यहाँ से जो होती है ब्राइड की मेहंदी जो स्टार्ट होती है, यहाँ पे से आप स्टार्ट करते हो तो यहाँ की जो डिज़ाइन होगी यहाँ चली जाएगी और बहुत बहुत ज़्यादा बेकार लगता है, बहुत ज़्यादा मैश यहाँ पे हो जाता है पीछे की मेहंदी के लिए। तो उसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। पहले तो आप सबसे सबसे पहले यहाँ पे कोई ऐसे डिब्बी वाली डिज़ाइन मत बनाइएगा। जब भी आप स्टार्ट करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले जो ये आपका ये वाला पार्ट होता है, ये वाला पार्ट होता है, यहाँ पे आप कोई फ्लावर बना लीजिए, कोई लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना लीजिए और ऐसे ही कुछ भी जो है फूल या फिर जैसे मैं आपको बताती हूँ वैसा आपको बना, वैसे आप बना सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पे से मेज़रमेंट ले लीजिए। यहाँ पे आप चाहे एक लाइन ड्रॉ करना चाहें लाइन ड्रॉ कर सकते हो, या फिर आप डॉट डॉट करके भी आप मेज़रमेंट ले सकते हो ताकि यहाँ भी ज़्यादा ना मेहंदी लगे और पीछे भी जो है ये डिज़ाइन पीछे ना आए, ठीक है। और उसके बाद साथ ही जब आप ये वाली मेहंदी यहाँ पे लगाते हो, इसको आप ज़्यादा इधर तक ले जाइए क्योंकि आपका जो डिज़ाइन होता है यहीं पे तक हम लगाते हैं जनरली। फिर जब हम पीछे लगाते हैं, पीछे हमारा इतना पर ये वाला जो पोर्शन होता है, इधर साइड वाला पोर्शन पूरा खाली छूट जाता है, वहाँ पे भी आपको थोड़ा टफ होगा क्योंकि जब मैं गई थी लगाने तो मेरा भी फर्स्ट टाइम था, मुझे इसका आइडिया नहीं था कि इधर भी हमको लगानी पड़ती है और कैसे लगानी थी। यहाँ पे थोड़ा मुझे प्रॉब्लम हुई थी मेहंदी लगाने में। तो आपको जब आप इधर से ड्रॉ कीजिए तो आप थोड़ा आगे तक यहाँ तक मेहंदी को जो है ले जाइएगा। उसके बाद पीछे भी सेम आपको थोड़ा आगे तक मेहंदी को जो है ड्रॉ कीजिएगा। और यहाँ पे आपको बनाना है फ्लावर, तो मैं आपको बताती हूँ, अगर आप कोई भी सिंपल सा फ्लावर आप बना लीजिएगा यहाँ पे ताकि वो आगे और पीछे की जो डिज़ाइन है वो मर्ज हो जाए साथ में।
तो गाइस जैसे मैंने यहाँ पे एक फ्लावर जो है वो ड्रॉ कर दिया है, इसी टाइप से आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो ताकि ये जो डिज़ाइन है यहाँ पे भी बेकार ना लगे। इधर से आप कोई भी जो है डिज़ाइन आगे जो ज्वाइन कर सकते हो, इधर से भी आप आगे कोई डिज़ाइन ज्वाइन कर सकते हो। तो आपको साइड में कुछ ऐसी डिज़ाइन बनानी है जिससे आप आगे और पीछे जो है मर्ज कर सको। उसके बाद आप यहाँ पर जो है यहाँ पर एक आइडिया लेके इसको डॉट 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 डॉट, अगर आपको लाइन ड्रॉ करनी है तो लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और अगर लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते हो तो कुछ एक डॉट डॉट करके थोड़ा मेज़रमेंट ले लीजिए और साइड को आप कुछ ऐसी ही डिज़ाइन बनानी है जिससे आपको ताकि आप उसको पीछे भी मर्ज कर सकें। और अगर आप ऐसे चौकोर से कोई डब्बा बनाते हो तो आपको पीछे भी फिर ऐसे ही चौकोर ही डब्बा जो है बनाना पड़ेगा ताकि वो बेकार ना लगे, ठीक है। या फिर आप इसको कुछ ऐसे ऐसे करके यहाँ पे आप दो लाइन ऐसे ड्रॉ कर दो जो एक डिज़ाइन में भी आ जाए, यानी कि यहाँ पे एक ऐसी लाइन ड्रॉ कर दीजिए जो आगे की डिज़ाइन में भी आ जाए और पीछे की डिज़ाइन में भी आ जाए। तो आपको कुछ इस टाइप से ही करना है, वरना आगे पीछे सब गड़बड़ हो जाता है। ये सब करने के बाद यहाँ यहाँ पीछे आपको लगाने के बाद आपका जो हथेली है, हथेली में जो आप फिंगर की मेहंदी पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। यहाँ पे आपको बहुत जो लाइट मेहंदी होती है, यानी कि अगर आप सिंपल सी ऐसी कोई डिज़ाइन बना रहे हो तो अगर आप पहली बार जा रहे हो ऐसी कोई सिंपल सी आप डिज़ाइन बना रहे हो तो ऐसी डिज़ाइन ब्राइड पे अच्छी नहीं लगती है। आपको यहाँ पे जो भी है फिलिंग ही करनी पड़ेगी। कोई अच्छी सी कोई भी आप डिज़ाइन देख लीजिए नेट पे आपको बहुत सारी डिज़ाइंस मिल जाएंगी। अगर आप ऐसे सिंपल सी डिज़ाइन लगाते हो तो वो ज़्यादा सूट नहीं करती है ब्राइड पे। तो और आ, ये जो उंगलियों के अपर पार्ट होते हैं इनमें आपको फिलिंग मतलब जो है मेहंदी ऐसे सिंपल फिल कर दीजिए। यहाँ भी यहाँ भी पीछे से अच्छे से फिल कर लीजिए। आगे भी यहाँ भी आपको फिंगर्स की मेहंदी पर ज़्यादा फोकस करना होता है। और यहाँ पे जो है क्योंकि जो ब्राइड का है हाथ यहीं से दिखेगा, बाद में यहाँ कुछ नहीं दिखता, यहाँ चूड़ी चूड़ा वगैरह ये सब आ जाता है। आपको यहाँ की डिज़ाइन पे ज़्यादा फोकस करना है। और जो ये फिंगर्स के अपर पार्ट होते हैं यहाँ पे भी आप ऐसी मेहंदी लगाओगे तो जब नील पेंट लगती है ना तो उसका बहुत अच्छा इफेक्ट आता है, बहुत अच्छा कलर जो है वो खिल के आता है। तो आपको ऐसा करना है, ठीक है।
तो गाइज़ आप को मैं काफ़ी हद तक सब कुछ समझा चुकी हूँ और मुझे लगता है कि आपको कुछ समझ मतलब सब कुछ समझ में भी आ गया होगा। आपको होमवर्क करना जो है वो ज़रूरी है अगर आप ब्राइड पे मेहंदी लगाने जा रहे हो, क्योंकि ब्राइड के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन होता है और हम उसको बिगाड़ नहीं सकते हैं। और ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। और उसके बाद आपको उनको ये टिप्स भी देनी है कि आपको जो है मेहंदी का रंग मतलब गहरा रंग कैसे लाना है, तो उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें मैंने बताया कि, कि कौन सा जो हैक होता है वो सबसे ज़्यादा अच्छा होता है मेहंदी स्टेन के लिए, क्योंकि जब आप रेडीमेड कोन लाते हो तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें जो है ध्यान में रखनी पड़ती है। तो वो सब आप देख लीजिएगा, उस वीडियो को आप देख सकते हो। और सो I hope आपके लिए वीडियो जो है हेल्पफुल हुई होगी। अगर हेल्पफुल हुई है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। So thank you, bye bye.